आप सबका दिल से स्वागत है। कल मैंने डाला था Salman Khan की जो न्यूज़, तो आज डे सेकंड पर बहुत अलग अलग चीज़ें हुई। एकनाथ शिंदे ने क्या कहा, Salman Khan के घर के बाहर Salman Khan के फैंस ने क्या कहा, दूसरा Public Reaction क्या आया, सी सी टी वी फुटेज, आज जो सी सी टी वी फुटेज आया है उसके अंदर एग्जैक्टली फायरिंग हुई है वो दिखाई गई है। उसके अलावा जो मेरे वीडियो का मेन पार्ट रहता है एंड में स्टोरी, तो आज मैं फिर से आ गया हूँ एक अलग स्टोरी लेकर। एक बुज़ुर्ग है, जब वो डांस करती है तो उसे नहीं चाहिए कि कोई उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग करे, और जो कोई अगर उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग करता है तो बुज़ुर्ग उसके साथ अलग चीज़ें ही करती है। अब होता क्या है, वो बुज़ुर्ग बहुत फेमस हो गई है, तो दो फ्रेंड ने डिसाइड किया वो बुज़ुर्ग के ऊपर शॉर्ट फिल्म बनाने का। अब वो लोग जब शॉर्ट फिल्म बनाना शुरू करते हैं तब होता क्या है, मुश्किलें क्या आती है, क्या रियल में वो बुज़ुर्ग आ जाएगी, क्या ये लोग मर जाएंगे या ये लोग बच जाएंगे, या वो बुज़ुर्ग है वो इन लोगों को वीडियो लेने देगी। तो बहुत ट्विस्ट और टर्न है ये स्टोरी में, एंड में है वो स्टोरी, वो स्टोरी आप मिस मत करना। उसके अलावा Priyanka Chopra ज़िंदगी के बारे में ऐसी चीज़ें बताएगी जो हमारी लाइफ में काम आएगी। Virat Kohli का एक थोड़ा फ़नी वीडियो और एम टी वी रोडीज़ की एक अलग ही क्लिप। हम आज का वीडियो शुरू करें उसके पहले जो हम रोज़ करते हैं एक छोटी सी प्रेयर, ये पूरी दुनिया में अमन शांति रहे, जो इंसान बहुत मेहनत करता है उसे कामयाबी मिले, ऊपर वाला हर इंसान को अच्छा दिमाग दे, अच्छी सोच दे, ताकि उससे कभी कोई गलत काम ना हो सके, बुरे काम ना हो सके। ऊपर वाला आप सबकी हेल्थ अच्छी रखे, हर बच्चा बड़ा होने के बाद माँ बाप को बहुत खुशियाँ दे, उनकी बहुत रिस्पेक्ट करें। आपकी ज़िंदगी में कभी कोई तकलीफ़ ना आए, कभी कोई प्रॉब्लम ना आए, और ऊपर वाला ना करे। अगर तकलीफ़ और प्रॉब्लम आती भी है ना, उस पर विश्वास रखना, थोड़ा सब्र, पेशेंस रखना, तकलीफ़ चले जाएगी। आप सबके घर पे खुशियाँ आए। हम वीडियो चालू करते हैं। अब Salman Khan के घर के बाहर का और एक सी सी टी वी फुटेज सामने आया है, वो हम देखते हैं। इस पर हम देखते हैं public reaction. What is happening in this country, series of C C T V can be used to catch them. भगवान सलमान की हमेशा रक्षा करना, वो जितना अच्छा इंसान है उसका दिल उससे भी अच्छा है, सबकी मदद करने वाला, उसका कोई बुरा नहीं कर सकता। किसी का मुंह तो बंद नहीं कर सकते बुरा बोलने से, पर दुआ तो कर सकते हैं उनके लिए। आधी रात को वॉल पे दो गोली चलाई, what a brave man. उनकी नस्ल भी ख़राब कर देगा ये बंदा अगर पकड़े गए तो, क्योंकि Salman Khan नाम है उसका। बिश्नोई स्वागत नहीं करोगे हमारा, लॉरेंस बिश्नोई।
To the people joking and saying कि दीवार पे गोली चलाई, फट्टू etcetera etcetera, the matter is serious, not for Salman Khan, for general Mumbaikars walking on roads, thinking Bandstand Bandra is one of the safest places in Mumbai. Tomorrow if someone would have been on road, there were high possibility of he or she getting injured. This is serious. ये पिक है उन दो लोगों की जो मोटर बाइक पर थे, फायरिंग करके चले गए। अब ये फायरिंग की न्यूज़ आती है बाहर। अब जैसे ये न्यूज़ सब लोगों को मिली, Salman Khan के फैंस आए Salman Khan के घर के बाहर। हम सुनते हैं उन्होंने क्या कहा।
हम तो यहाँ तीन घंटे से रुके पर Salman Khan को कुछ भी नहीं होगा। सब लोगों की दुआ है, करोड़ों लोग उनको देख भी रहे हैं। हम गुजरात से आए हैं, अहमदाबाद से। हम वहाँ से हमको
सारे ये सारे लोग जो खड़े हैं ना, सुबह से ही है यहाँ पे खड़े हैं। किसी ने यहाँ अभी खाना भी नहीं खाया है, सब भूखे हैं, फिर भी यहाँ पे खड़े हैं। यहाँ पे पानी वानी कुछ नहीं मिल रहा है, फिर भी सब खड़े हैं, इतनी धूप इतनी धूप में खड़े हैं।
मैं देती हूँ ना उधर पानी।
अब हम देखते हैं एक पोस्ट जो लॉरेंस बिश्नोई के ब्रदर अनमोल बिश्नोई ने फायरिंग का इंसिडेंट हुआ उसके बाद डाली। हम अमन चाहते हैं जुल्म के खिलाफ, फैसला अगर जंग से हो तो जंग ही सही। Salman Khan, हमने ये तुम्हें ट्रेलर दिखाने के लिए किया है ताकि तुम समझ जाओ हमारी ताकत को, और मत पर को ये पहली और आखिरी वार्निंग है। इसके बाद गोलियां खाली घर पर नहीं चलेगी। और जिस दाऊद इब्राहिम और छोटा शकील को तुमने भगवान मान रखा है, उसके नाम के हमने दो डैश पाले हुए हैं। बाकी ज़्यादा बोलने की मुझे आदत नहीं है। जय श्री राम, जय भारत। इन सब चीज़ों पर महाराष्ट्र के सी एम एकनाथ शिंदे ने क्या कहा?
Salman Khan के घर के बाहर जो फायरिंग हुई है, ये दुर्भाग्यपूर्ण घटना है। पुलिस उसकी जांच कर रही है, उसको तुरंत पकड़ा जाएगा, उसके ऊपर कड़ी कार्रवाई होगी।
Priyanka Chopra एक इंटरव्यू में कहती है, अपने आप को उन लोगों के बीच में रखो जो आपको प्यार करें, आपकी केयर करें, इसलिए नहीं क्योंकि आप उनके लिए फ़ायदेमंद हो, आप उनके लिए कोई चीज़ टेबल पर ला रहे हो। सिंपल मतलब उन लोगों के साथ रहो जो आपके साथ है, सिर्फ आपके सुख में नहीं, आपके दुख में, जो चाहते हैं कि आप आगे बढ़ो, जो आपसे जलते नहीं हैं, आपको ग्रो करते हुए देखना चाहते हैं, जो आपके साथ सब अच्छा होते हुए देखना चाहते हैं, आपके दुख से उनको दुख हो, आपकी खुशी से उनको खुशी हो। छोटा video.
Surround yourself with people that love you, that care about you and not about what you can bring to the table.
एक किस्सा सुनाता हूँ एम टी वी रोडीज़ का। एक चाइनीस आया, रघु ने उसे कहा तू चाइनीस है? सामने वाले लड़के ने कहा हाँ मैं चाइनीस हूँ। रघु ने कहा समझ ले कोई तुझे छेड़ रहा है चाइनीस एक्सेट्रा एक्सेट्रा बोलकर, तो तू क्या करेगा? तो सामने वाला लड़का कहता है अगर वो मेरा दोस्त नहीं हुआ तो मैं कन्फ्रंट करूँगा। रघु कहता है अबे चाइनीस, अबे चिंकी, अबे कुंफू। तो सुनिए वो लड़का क्या कहता है।
चाइनीज, अबे चिंकी, अबे कुंफू, ऐसा टकले।
Shahrukh Khan का छोटा वीडियो, वीडियो चालू है तो मैं छोटा सा एडवांटेज ले लेता हूँ। वो इंटरेस्टिंग स्टोरी बाकी है, बाकी थोड़े वीडियोस बाकी है, लेकिन उसके पहले आप सबको thank you so much जिन्होंने मेरी कल की वीडियो लाइक की, कमेंट किया, जो आज की वीडियो लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे। और अगर आप वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं भी करते हो, आप चैनल पर आते हो, आप वीडियो देखते हो, उसके लिए भी thank you so much. एक छोटा Virat Kohli का वीडियो।
Anushka sir, Anushka ma'am, look here.
Sophia और जूली ये दोनों फ्रेंड हैं, दोनों एक शॉर्ट फिल्म बना रही है सर्बियन लेडी जो डांस करती है उसके ऊपर। अब जूली सामने खड़ी है, सोफिया वीडियो निकाल रही है। सोफिया जूली को कहती है तू डांस कर, मैं तेरा वीडियो निकालती हूँ। जूली कहती है म्यूज़िक, तो सोफिया कहती है म्यूज़िक मैं पीछे से डाल दूँगी। अब जूली डांस करना शुरू करती है, सोफिया उसका वीडियो लेना चालू करती है। उसी वक्त एक स्ट्रेंजर लेडी आती है और इसे रोकती है सोफिया को कि मत कर ऐसा। तो सोफिया पूछती है क्यों, तो स्ट्रेंजर लेडी बोलती है तो सर्बियन लेडी को गुस्सा दिला रही है, क्योंकि सर्बियन लेडी को ज़रा भी पसंद नहीं है कि उसे लेकर कोई भी किसी भी तरीके का वीडियो बनाए। तो सोफिया कहती है सर्बियन लेडी कोई ऐसी है ही नहीं, ये सब सिर्फ अफवाह है कि उसके डांस का वीडियो अगर कोई निकालता है तो वो उसे मार देती है। स्ट्रेंजर लेडी कहती है मैंने देखी हूँ, ये बात सच है, मत बना ऐसी कोई शॉर्ट फिल्म के सर्बियन लेडी डांस कर रही है। सोफिया उसकी बात सुनती नहीं है। स्ट्रेंजर लेडी कहती है मैंने तुझे वार्न कर दिया, मैंने तुझे चेतावनी दे दी, मैं भाग रही हूँ। वो भाग जाती है। अब सोफिया जूली को कहती है वो सब छोड़, तू डांस कर। जूली सेम सर्बियन लेडी का डांस करती है। अब म्यूज़िक तो बंद रहता है, इसने क्या कहा था सोफिया ने, पीछे से म्यूज़िक डाल दूँगी। जूली जब डांस करते रहती है तो अचानक म्यूज़िक बजता है। अब सोफिया शॉक के अचानक म्यूज़िक कहाँ से बजा। सोफिया जूली का वीडियो लेते रहते उन लोगों ने एक रेडियो लाया होता है, उसकी तरफ देखती है तो जो रेडियो बंद था उसमें से म्यूज़िक आ रहा था। अब वो इस तरफ देखती है तो वहाँ पर कोई रहता है, तो सोफिया उसका वीडियो लेने लग जाती है और हम देखते हैं कि कोई उसके पास आया और वो मर गई। अब जूली वहाँ पर डांस कर रही है, जूली को कुछ आवाज़ें आती है, जूली टर्न करती है, जूली देखती है तो सोफिया नहीं है वहाँ पर, सोफिया नहीं है वहाँ पर। अब जूली आती है, मोबाइल उठाती है और देखती है कि जब सोफिया जूली को रिकॉर्ड कर रही थी तो एक म्यूज़िक बचा। सोफिया ने मोबाइल टर्न किया तो सामने कोई डांस कर रहा था, वो स्टॉप हुआ, उसने देखा सोफिया को और वो थी सर्बियन लेडी। उसने अटैक किया सोफिया पर और सोफिया को मार डाला, गायब कर डाला। जैसे वो वीडियो ख़त्म होता है वैसे ही फिर से म्यूज़िक बजता है। म्यूज़िक बजता है, सामने सर्बियन लेडी डांस कर रही है, बट जूली ने उसका वीडियो नहीं लिया है, जूली सिर्फ उसे देख रही है। सर्बियन लेडी का डांस चालू है, अचानक सर्बियन लेडी रुक जाती है और सर्बियन लेडी जैसे मुड़ के देखती है, वो जो स्ट्रेंजर लेडी रहती है वो अचानक वहाँ पर आ जाती है और वो स्ट्रेंजर लेडी जूली के शोल्डर पर ऐसे हाथ रखती है और आईज़ बंद कर लेती है। जूली भी आईज़ बंद कर लेती है और स्ट्रेंजर लेडी कहती है we are extremely sorry. Julie repeat करती है we are extremely sorry for watching you without your permission. मतलब सबसे पहली चीज़ तो जूली ने उसका वीडियो नहीं लिया और जूली ने जो उसे डांस करते हुए देखा सर्बियन लेडी को, तो स्ट्रेंजर ने जैसे कहा उसे रिपीट किया कि we are extremely sorry, हमें माफ़ कर देना, हमने आपको देखा बिना आपकी परमिशन के डांस करते हुए। वो लोग जब आइज़ खोलते हैं तो सर्बियन लेडी सामने नहीं होती और इस तरीके से जूली बच जाती है। सिर्फ एंटरटेनिंग स्टोरी थी, होप आपको अच्छी लगी हो। अंत में यही बोलूँगा, मेहनत करते रहना, ऊपर वाले पर विश्वास रखना। अगर आपका कोई काम नहीं हो रहा है, थोड़ा सब्र, पेशेंस, काम हो जाएगा। फेल होने से डरना मत, उसमें से कुछ सीखना। हर इंसान जो दिल से मेहनत करता है, माँ बाप को खुश रखता है, सबसे अच्छी तरीके से रहता है, उसे कामयाबी ज़रूर मिलती है। पूरे दिन में ट्राई करना छः से आठ गिलास पानी पीने की। इसके अलावा थोड़ा वॉकिंग, थोड़ा जॉगिंग, थोड़ी एक्सरसाइज कर लेना, इससे आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much. God bless and wish you a very happy life.